Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए एक ऐसे शेयर की बात करेंगे जो कि वाटर ट्रीटमेंट से रिलेटेड शेयर है और अभी कुछ टाइम पहले अपना पीक इसका 900 से 1000 रुपए के आसपास का इसका पीक था और जब ये शेयर अभी रिसेंटली 160 रुपए 160 रुपीज में मिलने लगा तो Rakesh Jhunjhunwala जी ने 50 लाख शेयर्स उठा लिए। भाई 50 लाख शेयर अपने आप में बहुत बड़ा नंबर होता है। अगर आप हिसाब किताब लगाओ तो ये हो जाता है 5 मिलियन शेयर्स। अब फोटो देख लीजिए, एक तरफ Rakesh Jhunjhunwala जी हैं तो एक तरफ वॉरेन बफे जी हैं। अब आप कहोगे भाई Rakesh Jhunjhunwala जी को इंडिया की मार्केट में, इंडिया की शेयर मार्केट में वॉरेन बफे कहा जाता है और इनके शेयर्स को जब आप देखोगे तो ऐसे ऐसे शेयर्स हैं जबरदस्त बम्पर शेयर्स और खास करके टाइटन जिसमें इन्होंने करोड़ों हजारों करोड़ रुपए वहां पे कमाए हैं। और Rakesh Jhunjhunwala जी ने जिस शेयर पे हाथ साफ यहाँ पे किया है, जरा उसको देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं और share holding pattern latest updated आया है उसके बारे में भी बात करेंगे। कंपनी का नाम है वाटेक वबाग लिमिटेड। अब वाटेक वबाग लिमिटेड को आप देखोगे तो ये वर्ल्ड की लीडिंग कंपनी है, खास करके वाटर ट्रीटमेंट फील्ड से। और आपको पता है भाई वाटर ट्रीटमेंट फील्ड बहुत पॉल्यूशन है, खास करके वाटर पॉल्यूशन। इंडस्ट्रीज जिस तरीके से ग्रो कर रही हैं तो वाटर ट्रीट वाटर पॉल्यूशन बहुत ज्यादा। लेकिन आज की डेट में गवर्नमेंट्स, लोकल अथॉरिटीज सारी काम कर रही हैं वाटर को यहाँ पे ट्रीट करने का। और न केवल देखिए प्रिंसिपल जैसे design, supply, installation, construction and operational management of for drinking water, waste water treatment, industrial water treatment, desalination plants. देखिए बाकी सब तो ठीक है, लेकिन आपको पता है आज की डेट में अगर आप देखोगे तो ग्राउंड वाटर बिल्कुल सूखे जा रहा है, बिल्कुल। और कोशिश हो रही है जैसे जल शक्ति मिशन अभी चलाया है कि ग्राउंड वाटर को रिचार्ज किया जाए। मैं तो यही कहूंगा कि हर किसी को जो कर सकता है इस चीज़ों को कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग के थ्रू आप ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करें और जिससे कि आपके एरिया में ग्राउंड वाटर का लेवल नीचे ना जाए। और उसके अलावा अलग अलग तरीके से आप जैसे कंटूर बंडिंग होती है, आपके पास रिचार्ज वेल्स होते हैं, तो ये अलग अलग टेक्निक्स है। लेकिन उसके अलावा ये ये, ये चीज़ मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, देखिए जब बात आई ना डिसैलिनेशन प्लांट्स की, डिसैलिनेशन प्लांट मतलब जैसे कि समुद्र के खारे पानी में से नमक निकाल के उसको पीने योग्य बनाना, उसको कहते हैं डिसैलिनेशन प्रोसेस। और बहुत सारी कंट्रीज ऐसे हैं जो इसके ऊपर डिपेंड करती हैं पानी के लिए। इंडिया में तो अच्छी खासी बारिश होती है, ग्राउंड वाटर है, नदियां हैं, तो इसीलिए इतनी डिपेंडेंसी नहीं है। बट आज आने वाले टाइम पे अगर हमने अपने ग्राउंड वाटर को रिचार्ज नहीं किया, उसको अपने रिसोर्सेज को बचा के नहीं रखा, रेन वाटर हार्वेस्टिंग के ऊपर काम नहीं किया, तो डिसैलिनेशन एक बहुत बड़ा इंडिया के लिए फैक्टर होने वाला है, क्योंकि तीनों तरफ से समुद्र है, पानी खूब है, उसी को ही डिसैलिनेट करो, पियो भी। लेकिन वो थोड़ा कॉस्टली प्रोसेस है, लेकिन ये कंपनी ये काम करती है तो बहुत जबरदस्त स्कोप इस कंपनी के लिए। 1200 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, 193 का प्राइस, हर 13 रुपए पे 1 रुपए कंपनी कमा के देती है। बुक वैल्यू 188 की, मतलब बुक वैल्यू के आसपास ही अभी ये ट्रेड कर रहा है। डेट कंपनी के ऊपर 519 करोड़ का है।
गिरवी रखे हुए शेयर्स भी है देखिए बारह परसेंट। लेकिन अभी मैं आपको इसकी डिटेल दिखाऊं तो कैसी हालत इसकी है। बारह सौ करोड़ से रेवेन्यू बढ़ के एक बार थर्टी फोर हंड्रेड करोड़ के आसपास तक गया था, उसके बाद थोड़ा सा डिप यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है रेवेन्यू में। प्रॉफिटेबिलिटी अगर आप देखोगे तो प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ही जबरदस्त वन थर्टी टू करोड़ तक गई थी, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा डिप आपको प्रॉफिटेबिलिटी में अभी देखने को मिल रहा है। अब आपको यार ये आप बात कर रहे थे पचास लाख शेयर्स की, देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करूं, अभी रिसेंटली इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न आया तो मैंने यहाँ पे देखा शेयर होल्डिंग पैटर्न। पहले Rakesh Jhunjhunwala जी के नाम इतने बड़ा नाम नहीं था, और अगर आप देखोगे तो दिसंबर का ये डेटा है, दिसंबर में अमित सेन गुप्ता जी हैं जिनके पास अच्छी खासी होल्डिंग थी। और उसके अलावा अगर मैं देखूं यहाँ पे जो एक परसेंट से ज्यादा की होल्डिंग है अमित सेन गुप्ता जी हैं। उसके बाद मार्च में का नंबर भी मैंने देखा, जून का नंबर भी देखा, Rakesh Jhunjhunwala जी के पास शेयर थे इसके, लेकिन इतने नंबर ज्यादा यहाँ पे नहीं देखने को मिले थे। लेकिन अभी के टाइम पे अचानक मैंने यहाँ पे देखा कि भाई यहाँ पे Rakesh Jhunjhunwala जी के पास हो चुके हैं पचास लाख शेयर्स और आठ परसेंट की यहाँ पे होल्डिंग इनके पास हो चुके हैं। आपको आठ परसेंट तक की पचास लाख शेयर्स। उसके अलावा सुषमा आनंद जैन जी और अमित सेन गुप्ता जी इनके पास जबरदस्त होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिली है और पचास लाख शेयर अपने आप में बहुत बड़े होते हैं। फिर हमने यहाँ पे देखा कि हुआ क्या ऐसा जो Rakesh Jhunjhunwala जी को पचास लाख शेयर्स मिले, इन्होंने खरीदे। तो देखिए वाटेक वबाग ने प्रेफरेंशियल बेसिस पे शेयर्स की अलॉटमेंट करी और एक सौ बीस करोड़ इसको रेज करने थे। तो रेज करने में यहाँ पे प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट जब करी तो यहाँ पे जो अलॉट हुए शेयर्स जो है वो अब पैसे तो देने ही पड़ेंगे भाई, ऐसा नहीं कि Rakesh Jhunjhunwala जी को ऐसे फ्री में शेयर अलॉट हुए हैं। देखिए ये प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट है, यहाँ पे एक सौ साठ का प्राइस रखा गया था। कितना है? एक सौ साठ का प्राइस रखा गया था और शेयर्स किस तरीके से अलॉट हुए हैं उसको देखिए। एक सौ साठ के रेट पे इन सबको मिले हैं बड़े बड़े इन्वेस्टर्स को अलग। अगर अभी के टाइम पे देखोगे तो उस टाइम पे इस न्यूज को देखते ही दो सौ चार के आसपास प्राइस चला गया था, अभी भी एक सौ तिरानवे के आसपास है। और शेयर्स मिले फाइव मिलियन शेयर्स मिले रेखा Rakesh Jhunjhunwala जी को। मतलब ये दोनों रेखा झुंझुनवाला जी और Rakesh Jhunjhunwala जी आपस में इन्हीं के नाम पे, कभी Rakesh Jhunjhunwala जी के नाम पे शेयर्स होंगे या फिर रेखा झुंझुनवाला, ये उनकी वाइफ है। तो टोटल पांच मिलियन शेयर्स यानी कि पचास लाख शेयर्स इनको मिले यहाँ पे अलॉट हुए। साथ के साथ वन पॉइंट फाइव मिलियन शेयर्स यानी कि आप इसको मान के चलिए कि पचास लाख शेयर है तो ये पंद्रह लाख शेयर्स, पंद्रह लाख शेयर किसको मिले हैं? बसेरा होम फाइनेंस। और उसके अलावा यहाँ पे वन मिलियन शेयर यानी कि दस लाख शेयर जो आनंद जैन और आनंद जैन कुमार जी को यहाँ पे इनको मिले हैं। तो आप कहोगे यार ये तो बहुत ही जबरदस्त यहाँ पे चीजें देखने को मिल रही है। अब यही नहीं, मैं आपको यहाँ पे डिटेल तो मैंने आपको दिखाई और वाटर ट्रीटमेंट से रिलेटेड ये स्टॉक है। अगर मैं कारोबार की बात करूं तो एक सौ चौरानवे के आसपास लास्ट थर्सडे का इसका प्राइस का मूवमेंट है, एक सौ चौरानवे थर्टी थ्री परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली है। लेकिन उसके अलावा मुझे ये Rakesh Jhunjhunwala जी के होल्डिंग के अलावा भी कुछ अट्रैक्टिव स्टॉक में देखने को मिला, इसीलिए मैं ये स्टॉक आपके लिए लेके आया हूं।
अब वो अट्रैक्टिव चीज है क्या? देखिए ये स्टॉक जैसे मैंने आपको कहा ना एक टाइम पे हजार नौ सौ की रेंज में था और ये वो लेवल था 2015 मार्च का। ये ऑलमोस्ट 976 के प्राइस पे उस टाइम पे ट्रेड किया था और क्या जंप देखने को मिला था। और इस जंप को जब आप देखोगे तो देखिए क्या जंप मैं कहूंगा इस करेक्शन, ये देखिए बिल्कुल ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन और क्या सॉलिड ब्रेकआउट हुआ था। और उसके बाद फिर से आपको मौका मिला था इस लायंस अटैक पे ट्रेड करने का। इस चीज को देखिए, समझिए, अब आपको बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग यहाँ पे मिलेगी। ये जो दो लाइन मैंने ड्रॉ, ड्रॉ कर रखी है, पहले ये हाई लेवल पार होता है, फिर एक पुल बैक आता है और इसको आप कहोगे लायंस अटैक। और पुल बैक देखिए कहां तक गया, सीधे शेयर पहला ब्रेकआउट होता है ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड के आसपास का ये लेवल है, ये रेंज है। और उसके बाद फिर सेकंड मौका आपको मिलता है 400 के लेवल पर और शेयर जाता है सीधे नौ सौ छिहत्तर हजार रुपए के आसपास। उसके बाद स्टॉक में करेक्शन आती है। करेक्शन आने के बाद देखिए ये एक ट्रेंड आपको लग रहा होगा कि हाँ ट्रेंड चेंज हो रहा है, ट्रेंड डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट मूव था, ये ट्रेंड चेंज हो रहा है। लेकिन उसके बाद ही आप देखोगे तो आपको फिर से वापस ही ट्रेंड चेंज का देखने को मिला, जो कि लोअर लो लोअर हाई की सीरीज देखने को मिली और स्टॉक धड़ल्ले से ये मंथली चार्ट पे डाउन हो गया। लेकिन अभी की सिचुएशन जो मुझे लगी यहाँ पे, जो झुनझुनवाला जी की इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट भी है और ऐसा लगा इस स्टॉक में कि बड़ी कैंडल के बाद छोटी कैंडल बनती हुई दिखी है पिछले मंथ की। ये अगस्त है, ये सितंबर है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए शेयर में ये करेक्शन जो चल रहा है ये रिजॉल्व हो जाना। ऑल्दो अगर आप देखोगे तो 20 ईएमए के नियर रेजिस्टेंस इसको मिल रहा है, जो कि टफ एरिया है पार करने का, बट इतनी बड़ी खरीदारी झुनझुनवाला जी की तो हम छोटे टाइम फ्रेम पे जरूर देखेंगे, समझेंगे क्या कुछ चल रहा है। छोटे टाइम फ्रेम पे जो यानी कि ये जो, आ, जो टाइम फ्रेम है वीकली टाइम फ्रेम है, और जिस तरीके से आप सिचुएशन देख रहे हो छोटे टाइम फ्रेम पे बहुत ही सॉलिड पोजीशन पे ये जा चुका है। सॉलिड पोजीशन इसीलिए कह रहा हूं मैं, आरएसआई में मेरा बुल जोन जो होता है 60 के लेवल को ये ऑलरेडी पार कर चुका है और उसके बाद ये करेक्शन आई है। तो मुझे लगता है कि हाँ एक नोट करने वाला एरिया है, ये करेक्शन का रेजोल्यूशन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब आप देखोगे पिछले कुछ टाइम में हाई जरूर बना है, लेकिन आपका स्टॉप लॉस आपके लिए रेडी होता हुआ दिख रहा है। ऑलमोस्ट वन 170 के आसपास ये स्टॉप लॉस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और साथ के साथ अगर प्राइस इस लेवल को पार करता है, इस करेक्शन में आपको रेजोल्यूशन देखने को मिलता है, तो फिर यहाँ पे ये बुलिश क्रॉस में भी कन्वर्ट हो जाएगा। ज्यादा नहीं, एटलीस्ट मैं कहूंगा यहाँ पे बड़ा रन आपको देखने को मिल सकता है, वो भी 400 के लेवल तक का। और ये एरिया जिस एरिया में कंसोलिडेट कर रहा है ये इंपॉर्टेंट एरिया भी है। अगर आप वीकली चार्ट को देखोगे तो ये पूरा का पूरा एरिया 210, 220, 230 का मैं कहूंगा ये पिछला हाई लेवल है और पिछले हाई लेवल को पार करने की यहाँ पे कोशिश हो रही है विद मैं कहूंगा कंसोलिडेशन। अब कंसोलिडेशन के साथ पार करने की बात हो रही है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे ये है। साथ के साथ आरएसआई भी बुल जोन में, इसको ध्यान में रखें। इसीलिए मैं आपको यहाँ पे कह रहा था कि भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट ये करेक्शन होने वाली है, स्टॉप लॉस मिल चुका है, लेकिन एंट्री के लिए अभी भी मुझे लगता है अगर मैं वीकली के करेक्शन को देख रहा हूं तो डेली पे जाके समझूंगा कि क्या कब करेक्शन रिजॉल्व हो रही है। अगर डेली पे समझने की कोशिश करूं तो 230 का हाई ये है, उससे पहले हाई दो का है, तो साथ के साथ अगर मैं देखूं तो मुझे स्टॉप लॉस कहां पे देखने को मिल रहा है 170 के रेंज, और एक्सपेक्ट ये करूंगा कि मैं एटलीस्ट ये दो सौ, टू हंड्रेड फोर का ये जो लेवल था ये पार हो जाए तो मैं कहूंगा कि हाँ, जिस तरीके से सॉलिड पोजीशन, प्राइस जरूर डाउन गया, फिलहाल 20 ईएमए के नियर कंसोलिडेट कर रहा है, और जब ये इस लेवल को पार करेगा तो मुझे यहाँ पे ये, ये लेवल देखिए, ये मेरा इंप्रोवाइज स्टॉप लॉस मुझे देखने को मिल जाएगा, जो कि ऑलमोस्ट 188, 187 के आसपास होगा। तो देखिए किस तरीके से आपने देखा एक बड़े, एक बड़े स्टॉक में अलॉटमेंट हुई, Rakesh Jhunjhunwala जी के नाम पे अलॉटमेंट हुई, यहाँ पे आपने देखा फिर बड़ी खरीदारी भी देखने को मिली, लेकिन उसके बावजूद भी आप अगर एंट्री कर रहे हो, एग्जिट कर रहे हो, यहाँ पे शेयर में इन्वेस्ट करना चाह रहे हो, अगर आप प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ जाते हो तो फिर आपको डर नहीं होता, क्योंकि आपका स्टॉप लॉस बैठा हुआ है डीप वाला 170 की रेंज में। अगर आप यहाँ पे और 204, 205 के लेवल के बाद ही आपको यहाँ पे एंट्री करनी है तो आपको हाँ यार ये बहुत, ये तो बहुत ही सेफ पोजीशन है, ये बहुत ही सेफ स्ट्रेटेजी है। हमेशा स्टॉक मार्केट में कभी भी एक रुपया लगाओ, सौ रुपया लगाओ या फिर एक करोड़, हमेशा अपने रिस्क को पहले कैलकुलेट कर लो, उसको समझ लो, उसके बेसिस पे अपनी पोजीशन साइजिंग रखो, जितने आपका रिस्क टेकिंग कितना, जितना आप रिस्क अफोर्ड कर सकते हो शेयर में। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूं वीडियो को, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, और टेक्निकल एनालिसिस सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.